अगर आप देखे जो भी मंत्रियों ने भाशन किया जो भी उन्होंने कहा उसमें लोगों के हित का कुछ भी नहीं था मुख्यमंद्री साफ का जो भी भाशन था वो पुलिटिकल भाशन था उसमें किसानों को क्या देंगे या युवाओं को क्या देंगे उसके बार उनने कुछ भी कहा नहीं तहुं अकुछ में नहीं बात के उन्होंने प्लिटिकल स्टाइल जो आचार सहीता है लोक सभे के फिर विदान सभे के उसमें टाइम और जाएगा तो आप डारेक्ली बता दो ना कि आपको आरेक्शन दिना ही नहीं था आपने सिर्फ चत्रबदी शिवाजी महाराज की ऐसे ही शपत ली और वहाँ पे लोगों का दिशा भूल किया ऐसे कुछ बिलकुल कई मद्दो को लेकर आपने भी सर्धन में जो है मद्दो को रखा है क्या बताओगे सरकार सकारत्मक थी और भी सरकार कोई भी लोगों के बारे में सकारत्मक नहीं है जो जो मुद्दे हम ने ली करॉप्शन का मुद्दा लिया युवाओ के 1000 रुपए जो फी ली करेंगी फिर उसके बार आचा सेहता आएगी वह इंप्लिमेंट नहीं हो गया उसके पहले अगर बर्ती हो गई तो उसमें जो तलाटी बर्ती में 30-30 लाग को एक पद गया वहापे करेप्शन हुआ तीन हजार करोड का वैसे वापश और होने वाला है तो यह जो चीज़े है किसानों के बारे में जो मुद्दा हम ने मानदा था कि कॉटन के लिए मोबद ला मिले सुआविन के लिए मिले तूर के लिए मिले जो भी रॉट है या अपना प्री सीजनल रें हुआ था उसके बार करते इस अधिवेशन में सामनने लोगों के लिए कुछ भी नहीं था इस शेज सत्र के दौरान सामनने जनता को कुछ नहीं मिला है आपने जो है 800 किलोमेटर की संगरश यातरा निकाली थी इस दौरान आप कई जीलों से गुजरे हो कई मुद्धों को आपने देखा है पास से किसानों के मुद्धे थे उसके बारे में कुछ भी नहीं कहा सिर्फ उपर उपर से उन्होंने स्पर्श किया या टच किया बाकी कुछ नहीं हो उसमें हमने बताया था कि NDRF का जो निकश है उसका मल्टिपल्स मतलब चार टाइम्स मदद ये सरकार नहीं दी चाहिए उसके बारे में नहीं नहीं हुई और उसके साथ हमने यहीं बात की थी कि यह जो स्पर्दा परिक्षा के मुद्धे हैं कमिट्व एक्जाम के इसाब थे उसके उपर विरोध दी पक्षन निता या जो भी विरोध में जो निता है उन्होंने हमारे ऊपर बहुत सारी चीज़े बताई लेकिन वो जो चीज़े है उन्हें कुछब इंसके बारे में कोई ज्छी बाताई बारे में कोई बी okay में नहीं है मुक्यमंतिर साहिव कौन से पेकेज के बारे, त्यविय है १ों किसान की कि आरचने मैं आज यूआ अरचनमें है आज वियुमाइपूज लाउफ बहुं इसके वरए इनको क्या मिला मतलब सत्सक्राइब मिला तो वह महारक्षा में जो चल रहा है उसको बूल जाते हैं उसे में हैपी रहते हैं इसलिए उसको उनको कहा कि वह बुले कि नहीं बहुत अच्छा फंड मिला लिए कुछ भी खिसानों के बारे में कॉंक्रिट या अच्छा निर्ने सरकार ने लिया ने कोई भी फंड उन्हें नहीं दिया जो भी बता है वो सिर्फ कैजूली या आप बोलते हैं वैसे विदाउट नंबर उन्हें बात किया है विशेश अदिविशन फरवरी में बुलाया गया उस दोरान फैसलाने वाला है क्या बताऊगे न्सेपी की भूमी का मराठा आरक्ष्ण मिलना ही थे हमारी भूमी का हमने जब बात की थे हमने दो चीजों पर बात की थे एक तो आपको अगर इंदरासानी केस को बाइपास क करके खोट में टिकना है तो आपको इंपरिकल डेटा लगेगा जाती है जन गनना आपको करनी पड़ेगी लेकिन कब तक होगी कितना टाइम लगेगा उसके बार में कुछ भी कहा नहीं गया दूसरी बात अभी इमीडियेटली अगर आरक्षन देना है तो जैसे EWS कोटा ख महाराष्टे के हक का मुद्धा किसी और राज्य के लिए देने के लें हिम्मत है महाराष्टे के लोगों के लड़ने के हम्मत इन सरकार में नहीं है तो हम सबको अभी अवि न लेकर जाएगे तो अगर आचार सहीता आ गया तो खतम टाइम पास हो गया और जो इनको करना है कि OBC विरुधा, Marata करना है, वो शायद यह जने वरीं में करना चालू कर देंगे. अब बिज्दो. मज honest फर्ड़ है बीजय पीके वारे हे, आगर बात करें तो 2019 जो लोकसभई का इलेक्षन था, उसके एक साल पहले, कोरे का भीमा में वहाद दो समाज में हुआ था उसका डारेक्ली इंडारेक्ली फाइदा बीजेपी को हुआ तो वो किसने क्या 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 हो हम सबको देखना पड़ेगा अभी को इंसेरेंटली देखो 2024 का लोकसभा का इलेक्शन अभी 4-5 मेने में है और अभी मराटा विरुद्ध OBC चलो हो गया मतलब जब लोकसभा इलेक्शन होता है तब ही दो समाज में वाद क्यों निर्मान होता है तबी दो धर्म में वाद क्यों नियमान होता है इसका कुछ तो पड़ाई करना चाहिए दूसरी बात बीड में जो हुआ वहाँ पे स्टेट फॉरवर्ड ले हम सब को दिख रहा है कि जो सब्ता में लोग है उन्होंने ही पुलीस को कहा था कि कुछ भी आक्ट पत करो और वहाँ पे भी OBC समाज के जो आमदार है उनका घर फोड़ा गया कोई दुकानदार का घर फोड़ा गया और उसमें OBC विरुद्ध मराठा करना का प्रेदन वहाँ पे क्या था तो हम सब का अभी एक कहना हो गया फाइनल हो गया कि इस सरकार को OBC विरुद्ध मराठा करना है लेकिन 2019 में शायद वह सक्सेस्फुल हो गया होगा अभी होगा ऐसे हम सब को नहीं लगता लोग सबा चुनाओ या विदान सबा चुनाओ चुनाओ 24 को लेकर क्या रणनेती है NCP क्या बताओ लोगों को विश्वास में लो मन से लड़ो बहुत ताकत से लड़ो हमारे पास लोगशाई है सबसे बड़ी ताकत है BGP के साथ पास पैसा है उनके पास अलग-अलग टाइप की ताकत है उस ताकत के सामने अगर हमको तिकना है तो मन से लोगों के पाथ जाना पड़ेगा, लोगों को विश्वास में लेना पड़ेगा, आप लोगों के लिए क्या कर सकते हो दिखाना पड़ेगा, अगर आप दिखा होगे तो लोग आपके साथ रहेंगे, अगर नहीं दिखा पाएंगे तो नहीं होगा, और दूसरा वह आज की खांस मुलाकात में वक्त चला यह रुखने का देख तरे यह BCL, नमस्कार.